सराय रोहिला इलाके में मनी ट्रांसफर कमपनी में काम करने वाले एक कर्मचारी से हुई 34 लाख रुपए से अधिक की लूट की वार्दात को सुलजाते हुए दिल्ली पुलिस की क्राइम रांच ने दो आरोपी सई दिमरान और राहुल सिक्का को गिरफतार किया है पुलिस ने इनके कबजे से लूटी गई रकम मैंसे साथ लाख रुपए सहित वार्दात में इस्तिमाल स्कूटी बरामत कर ली है सईद इमरान अपने बिजनेस में हो रहे घाटे और लोगों से लिए करजे को लेकर परिशान था इमरान ने अपनी परिशानी अपने दोस्त आमिर से शेयर की जल्द पैसों का बंदोबस्त करने के लिए आमिर ने हवाला कारुबारियों का पैसा लूटने की योजना बनाई आमिर ने इस योजना में अपने एक अन्य दोस्त राहुल को भी शामिल कर लिया जो पैसों की समस्या से जूच रहा था योजना के मुताबिक इमरान और राहुल ने करोल बाग शेतर से पैसे लेकर स्कूटी पर जा रहे हवाला करियर का पीछा किया और उसे सराय रोहिला इलाके में ओवर टेक कर जान सिमारने की धमकी देकर लूट लिया सीसी टीवी फुटेज के जरिये लूट में इस्तमाल स्कूटी की पहचान हो गई बाद में टेक्निकल इंटेलिजेंस के जरिये सूचना हाथ लगी कि वारदात को अंजाम देने वाले आरोपी साईद इमरान और राहुल सिक्का उत्तराखंड में मौज मस्ती कर रहे है कर रहे है